Welcome to explore now. हमारी पिछले वीडियो में हमने आपको खूबसूरत नज़ारे दिखाए थे जो इटली के वेनिस के नहीं थे। आज हम वही शहर और वही देश आपको घुमाने जा रहे हैं। दरअसल हमने सोचा आपको किसी नए देश की सैर कराई जाए, तो हम आज आपको दिखा रहे हैं मिडिल ईस्ट में बसा हुआ एक खूबसूरत सा देश जिसे कतर या कतार कहते हैं। हमारी वीडियो में हम आपको इस खूबसूरत देश के नज़ारे तो दिखाएंगे ही, साथ ही ये भी बताएंगे कि आप यहाँ कब जाएं, कैसे जाएं और घूमने का कितना खर्चा आएगा। साथ ही घूमने के लिए सबसे अच्छी जगह कौन-कौन सी है ये भी बताएंगे। पर उससे पहले थोड़ा सा इस देश के बारे में विस्तार से जान लीजिए। कतर शब्द का लिटरल मीनिंग होता है पानी की बूंद, और अगर आप नक्शे पर इस देश को देखेंगे तो फारस की खाड़ी में आपको यह बिल्कुल एक पानी की बूंद जैसी ही नजर आएगी। इसके दक्षिण में सउदी अरब है और बाकी तीन ओर से ये फारस की खाड़ी से घिरा हुआ है। और तेल के मामले में यह दुनिया का सबसे समृद्ध देश है। इस देश को आज़ादी मिली थी साल 1971 में। बिल्कुल ये भी हमारी तरह अंग्रेजों का ही गुलाम हुआ करता था। 11,000 किलोमीटर में फैला हुआ ये देश बहुत ही खूबसूरत है। इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज तो अरबी है, लेकिन आम तौर से इंग्लिश सारे ही लोग बोल और समझ लेते हैं और हिंदी बोलने वालों की भी यहाँ कोई कमी नहीं है। यह एक इस्लामिक कंट्री है, पर आप इतना जान लीजिए कि भारत या भारतीयों के लिए यह पूरी तरह से सुरक्षित है। आधिकारिक तौर पे यहाँ नेशनल रिलीजन इस्लाम है, सुन्नी मुसलमान यहाँ बेसिकली रहते हैं, पर हिंदुओं की आबादी सुनकर आप चौंक जाएंगे। 16% हिंदू इस देश में रहते हैं। भारतीयों की संख्या करीब 8.5 लाख से थोड़ा ज़्यादा है, जो इस देश का 27% हिस्सा है। भारतीयों के लिए यह देश पूरी तरह से सुरक्षित है, माहौल यहाँ का खुशनुमा है और यहाँ जाने के बाद आपके मन में कई तरह की भ्रांतियाँ होंगी जो यहाँ आकर टूट जाएंगी। जैसे हम सोचते हैं कि इस्लामिक कंट्री है तो हम पर भी कई सारी बंदिशें होंगी, पर नहीं, ये देश कुछ अलग है। भारत से इस देश में पहुंचने के लिए सबसे बढ़िया एयर रूट है। आप यहाँ हवाई जहाज़ से जा सकते हैं, जिसके लिए आपको भारत के नई दिल्ली, मुंबई, कलकत्ता, बेंगलुरु, लगभग देश के तमाम बड़े शहरों से यहाँ के लिए फ्लाइट्स अवेलेबल हैं। कतर में दोहा का हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट दुनिया का दूसरा सबसे बढ़िया एयरपोर्ट माना जाता है, जहाँ साल भर में 30,000 से ज़्यादा राउंड ट्रिप्स फ्लाइट्स की होती है। इसके अलावा एमिरी टर्मिनल भी यहाँ का बढ़िया इंटरनेशनल एयरपोर्ट में गिना जाता है। हाँ, यह खर्चे की बात बता देना बिल्कुल ज़रूरी है। आपकी आने और जाने की टिकटें अगर एक साथ बुक करेंगे तो लगभग 30,000 में आपके आने जाने का खर्चा निकल जाएगा।
भारतीयों के लिए यहाँ वीज़ा ऑन अराइवल और फ्री वीज़ा की सुविधा उपलब्ध है। यानी आप अगर भारतीय नागरिक हैं, आपके पास एक वैलिड पासपोर्ट है, तो आप यहाँ बिना वीज़ा के जा सकते हैं। एयरपोर्ट पर आपके लिए वीज़ा बना दिया जाएगा जो तीन महीने तक का हो सकता है। अगर आपने होटल की बुकिंग कर रखी है तो आपको वीज़ा के लिए कोई पैसे भी नहीं देने होंगे। यहाँ के लोग अमीर होते हैं। हाँ, यहाँ के शासक को अमीर ही कहते हैं, पर वाकई यहाँ के लोग बहुत अमीर हैं और ये हमने एयरपोर्ट पर पहुँचते ही महसूस कर लिया। पर कैपिटा यहाँ के लोगों की इनकम काफ़ी हाई है और ह्यूमन ग्रोथ इंडेक्स में ये दुनिया में पहले नंबर पर आता है। सबसे पहले आपको यहाँ घूमने लायक जगहें बताते हैं। वैसे तो आप यहाँ एयरपोर्ट पर ही घंटों बिता सकते हैं, या यूँ कहें कि यहाँ के एयरपोर्ट को पूरा घूमने में आपको तीन से चार घंटे भी कम पड़ जाएंगे तो अतिशयोक्ति नहीं होगी। लेकिन हम आगे चलते हैं। आप राइड्स के लिए कैब बुक कर सकते हैं जो यहाँ एयरपोर्ट पर आसानी से मिल जाएगी। यहाँ की नाइट लाइफ भी काफ़ी अच्छी है और सड़कें बहुत चौड़ी, बिल्कुल साफ़ सुथरी हैं। ये देश अपने कानून व्यवस्था के लिए जाना जाता है। यह अपने देश में कानून को सख्ती से लागू करता है जो देश के सभी नागरिकों पर और पर्यटकों पर भी समान तरीके से लागू होती हैं। और हमारी टैक्सी में टैक्सी वाला क्या गाना बजा रहा है, जरा वो तो सुनिए। आई बात समझ में? यहाँ हर चार में से एक व्यक्ति आपको भारतीय मूल का या भारत का मिल जाएगा। आप यहाँ पर म्यूजियम देखने जा सकते हैं। यहाँ का इस्लामिक आर्ट म्यूजियम बहुत ही शानदार है, बहुत ही उम्दा है और सबसे अच्छी बात है कि यहाँ आपको सरप्राइजिंग गिफ्ट शॉप भी मिलेंगे। हमारे देश में जब म्यूजियम आप घूमने जाते हैं तो वहाँ आपको कोई गिफ्ट शॉप नहीं मिलता जहाँ से आप खरीदारी कर सकें, पर यहाँ के म्यूजियम में ऐसा नहीं है, ये अलग है। यहाँ लोग घूमने के लिए अक्सर कॉर्निच जाते हैं। कॉर्निच आप हमारे देश के बीचेस की तरह समझ सकते हैं। ये समुद्र के किनारे की जगह है जिसे पार्क की तरह डेवलप किया गया है और बहुत ही खूबसूरती से बनाया गया है। यहाँ आप फिशिंग भी कर सकते हैं। लाइट की अच्छी व्यवस्था है। जगह को खूबसूरत बनाने के लिए फाउंटेन लगाए गए हैं, आर्टिफिशियल फाउंटेन है। यहाँ बोटिंग की भी फैसिलिटी है और लोग आपको बोटिंग करते हुए नज़र आ जाएंगे। छुट्टियों के दिनों में आमतौर पर यहाँ भीड़ ज़्यादा होती है, पर अमूमन ज़्यादा भीड़ नहीं होती। पानी बहुत साफ है, आप क्रिस्टल क्लियर बोल सकते हैं। इसके अलावा पानी में तैरती हुई कई तरह की चिड़िया भी आपको दिख जाएंगी।
कतर का विलेजियो मॉल अपने आप में अनूठा है, यहाँ आपको जरूर जाना चाहिए। ये अपने एक्सीलेंट आर्किटेक्चर के लिए भी जाना जाता है। ये बहुत ही विशाल, बहुत ही विहंगम है। आमतौर से जो आप सोचते हैं ना कि यहाँ पर पानी की कमी है, पानी की कमी नहीं है, ड्रिंकिंग वाटर की कमी है, जिसके लिए ये लोग काफ़ी मेहनत करते हैं और पानी को बहुत करीने से, तरीके से खर्च करते हैं। पानी तो यहाँ इतना है कि यहाँ की गलियों में सड़कें नहीं पानी है, यानी कि कैनाल है। वो ही हमने आपको अपनी पिछली वीडियो में दिखाया था और यह चीज़ यहाँ का स्पेशल अट्रैक्शन है। जब आप वेनिस की गलियों में इस तरह से घूमते हैं तो वहाँ का आर्किटेक्चर आपको काफ़ी पुराना दिखता है, जो लगभग खंडहर में तब्दील हो रहा है। पर यहाँ की बात बिल्कुल अलग है, एकदम अनूठी है। यहाँ आप जी भर के शॉपिंग करें क्योंकि ये Tax free Heaven है, एक ऐसा देश जहाँ सरकार कर नहीं लेती, सरकारी खर्चे सरकार खुद निकाल लेती है। यहाँ कोई प्रजातंत्र नहीं है, कोई लोकतंत्र भी नहीं है कि वोट्स के लिए सरकार को कई तरह के पर्क्स लोगों को देने पड़ेंगे। हम अगली वीडियो में आपको यहाँ का एस्पायर पार्क और शौक मार्केट, जो यहाँ का लोकल ट्रेडिशनल मार्केट है, वहाँ घूमने ले चलेंगे। लेकिन तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें।